नमस्कार, मेरा नाम Yashwant sahu और आप देखना शुरू कर चुके हैं Bhilai Times. मेरे राइट साइड पर बैठे हैं 2017 बैच के आईएएस और वर्तमान में भिलाई निगम के नए कमिश्नर रोहित व्यास सर से बात करेंगे। बहुत सारे विषय हैं, चूंकि भिलाई मिनी इंडिया है और भिलाई मिनी इंडिया को लेके क्या कुछ उनके पास चैलेंजेस है, क्या उनके पास प्राथमिकता है, प्रायोरिटी है, उस पर बात करेंगे। सर, भिलाई में आपका स्वागत है। पहले तो
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
सर, ये आपका दूसरा निगम होगा शायद मेरे हिसाब से।
हाँ, इससे पहले मैंने जब मैं प्रशिक्षु अधिकारी था तब मैंने निगम आयुक्त का चार्ज लिया था, तो ये मेरे लिए
भिलाई को लेके सर कैसा आपका वो एक्सपीरियंस है, जो आपने सुना होगा भिलाई निगम है, तो आप क्या सोचे थे?
देखिए, इससे पहले तो मैं बस्तर ज़िले से आ रहा हूँ, तो काफ़ी अर्बनाइज्ड यहाँ पर मेरे को देखने को मिल रहा है और काफ़ी अच्छा यहाँ पर डेवलपमेंट भी हुआ है, काफ़ी अच्छा विकास कार्य भी हुआ है और नो डाउट जो चैलेंजेस हैं जो अर्बन लोकल बॉडी फेस करती है उस पर हम लोगों को आगे कार्य करना है।
रोहित व्यास साहब की वो क्या है, वर्किंग शैली कैसी है, मतलब वो डिसीजन के लिए जाने जाते हैं, जहाँ तक आपके बारे में पता किया बस्तर में कुछ लोगों से मैंने बात की, तो डिसीजन के बारे में अलावा उसका और कुछ आपके पास वो?
देखिए, इसमें सबसे महत्वपूर्ण ये है कि हम जो हमारे आम नागरिक हैं, हमारी जनता है, उनको केंद्र बिंदु बनाएं अपने कार्य का और शासन की हमारी जितनी भी जन कल्याणकारी योजना है उनको अंतिम व्यक्ति तक पहुंचाएं, तो वो सबसे इम्पोर्टेंट प्रायोरिटी रहता है हम लोगों का।
सर, कोई प्रायोरिटी लिस्ट आपने तय की होगी कि ये काम मोस्ट प्रायोरिटी लिस्ट में है, इसको करना है, तो वो कौन से काम है आपके पास अभी?
अ, सभी एरियाज़ हैं जिसमें ईज़ ऑफ लिविंग जो हमारे अर्बन एरियाज़ में जो नागरिकों को जिससे सुविधा होती है, तो मोस्टली जिसमें स्वच्छता सबसे इम्पोर्टेंट होता है। आवारा मवेशी जैसे शहरों सड़कों में घूमते हैं तो उनको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, कैसे व्यवस्था ठीक कर सकते हैं। अर्बन मोबिलिटी पे हम लोग कार्य कार्य कर सकते हैं, तो वो एक इम्पोर्टेंट एरिया है। अर्बन हाउसिंग एक एरिया है। तो मोटा मोटा मेरे हिसाब से इसमें कोई एक प्रायोरिटी शहर के व्यवस्था देख के ही इसमें लिस्ट बनाया जा सकता है। तो मैं भी इसमें एक बार अभी समझ समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि हमारा शहर कैसा है, भिलाई शहर, और यहाँ पर किन चीज़ों पे हमको ज़्यादा ध्यान देना होगा, ज़्यादा फोकस करना होगा, तो उसी के हिसाब से एक प्रायोरिटी डिसाइड की जा पाएगी अभी।
सर, सफाई एक बड़ा चैलेंजेस है यहाँ पे, लगातार खर्चे बढ़ रहे हैं बट शहर उतना साफ नहीं है जैसे ग्राउंड पे देखेंगे, एग्जीक्यूशन देखेंगे। एक समय था जब सत्रह करोड़ रुपए में पूरे एक साल की सफाई का ठेका हो जाता था, आज तीस करोड़ पर पहुँच गए हैं अपन, उस पर कैसे कंट्रोल करेंगे?
नहीं, अब देखिए, टाइम के साथ महंगाई बढ़ती है तो आ, हर चीज़ों के दाम बढ़ते हैं, तो हमको उसी परिप्रेक्ष्य में भी इसको देखना चाहिए। और सफाई में लगातार यहाँ की टीम अच्छा कार्य कर रही है, ऐसा नहीं है कि कोई ख़राब कार्य हो रहा है, लगातार इसमें अच्छा कार्य हो रहा है और उसमें सुधार कार्य कर, करेंगे हम लोग। और जैसे मॉर्निंग विज़िट हम लोगों ने इसमें स्टार्ट कर दिया है और डेली हम लोग सुबह सात बजे से नौ बजे तक हर वार्ड में जितने हो सके संभव घूमने का प्रयास करते हैं, अलग अलग जोन्स में जाने का प्रयास करते हैं। नाइट टाइम स्वीपिंग भी यहाँ पर होता है, नाइट टाइम क्लीनलीनेस के लिए भी हम लोग प्रयासरत हैं कि जो हमारे कमर्शियल एरियाज़ हैं वहाँ पर हम रात्रि के समय में भी सफाई करें। और हमारे जब जनरली हम लोग देखते हैं कि इसमें हमको सहयोग की आकांक्षा रहती है कि जनता का सहयोग मिले, लोगों का सहयोग मिले। जब आप घर में कचरा है तो उसको गीला कचरा, सूखा कचरा हम लोग अलग अलग करें, जिसको सोर्स सेग्रीगेशन बोलते हैं। अगर सोर्स सेग्रीगेशन व्यक्ति अपने घर पे ही कर ले रहा है तो जब हमारी सब गाड़ी आती है सफाई वाली तो उनके लिए थोड़ा सुविधा रहता है, उसको रिसाइकल करना थोड़ा सा आसान होता है। और हम लोग इसमें ये प्रयास करेंगे कि जो हमारे बड़े बड़े रिसाइकलर्स हैं या जो कुछ संस्थाएँ जो इसमें कार्य कर रही है, उनसे मार्गदर्शन लेने का प्रयास करेंगे कि किस तरह से हम जो हमारा प्लास्टिक वेस्ट है उसको कम करें या उसको रिसाइकल करें, जो हमारा वेट वेस्ट है उसको कैसे कंपोस्ट बना के उसको विक्रय करें।
सर, आईएएस रोहित व्यास जी के बारे में थोड़ा भिलाई जाना चाहेगा कि आईएएस रोहित व्यास कौन है, तो आप एक शॉर्ट में डिटेल बता
अब देखिए, मैं तो जनता का सेवक ही हूँ और शासन का एक कर्मचारी हूँ, शासन की सेवा, जनता की सेवा करने ही यहाँ पर आया हूँ और सीनियर्स का सभी का मार्गदर्शन लगातार इसमें हमको मिलता रहता है। तो मेरा लाइफ का उद्देश्य भी वही रहता है कि किसी तरह से हम लोग लोगों के जीवन को बेटर बना पाएँ, लोगों की लाइफ को थोड़ा अच्छा बना पाएँ।
सर, बेसिक डिटेल आपके बारे में, आपका घर, परिवार, बैकग्राउंड।
मूलतः मैं उज्जैन मध्य प्रदेश का रहने वाला हूँ और मेरी प्रारंभिक शिक्षा उज्जैन में और इंदौर में हुई है। मैंने इंजीनियरिंग फर्म्स में प्राइवेट सेक्टर में तीन साल कार्य किया है, डेवलपमेंट सेक्टर में तीन साल कार्य किया है। उसके बाद फिर भारतीय प्रशासनिक सेवा ज्वाइन करी है और अलग-अलग ज़िलों में छत्तीसगढ़ के कार्य किया है, राजनांदगांव, जशपुर, बस्तर, मुंगेली और उसके बाद अभी दुर्ग डिस्ट्रिक्ट में अभी मेरी पोस्टिंग हुई है। तो छत्तीसगढ़ का ये मेरा टोटल पाँच में से चार संभागों को मैं कार्य करने का मेरे को अवसर प्राप्त हुआ, तो मैं इसमें सौभाग्यशाली रहा काफ़ी और काफ़ी अच्छा लगा यहाँ पर छत्तीसगढ़ में आके कार्य करने का। यहाँ पर कार्य करने का अच्छा स्कोप है, लोग भी काफ़ी अच्छे हैं, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर अनुभव रहा अभी तक।
एक चीज़ अच्छा है सर, भिलाई में जो भी कमिश्नर आईएएस रहा है भिलाई निगम, वो अगला उनकी अगली पोस्टिंग उनकी कलेक्ट्री होती है, तो इसके लिए ढेर सारी शुभकामनाएं आपको। और ये थे आईएएस रोहित व्यास जी जिनसे हमने बात की, भिलाई निगम के कमिश्नर है, बाईस चुप बाईसवें कमिश्नर है और उनके पास चैलेंजेस बहुत हैं। उन्होंने अपनी प्रायोरिटी लिस्ट भी बताई है कि सरकार की जो योजना है उसको ग्राउंड लेवल पर कैसे वो एग्जीक्यूट करेंगे। धन्यवाद। ठीक है।